Welcome guys, अगर आप केमिकल इंडस्ट्री में जॉब कर रहे हो तो Vacuum का इस्तेमाल आपने कहीं ना कहीं जरूर किया होगा। आज उसी Vacuum के बारे में फुल जानकारी लेने वाले हैं, तो वीडियो को बिना स्किप किए पूरा देखिए। स्वागत है आपका अपने चैनल PharmachemIndustrialGyan, मैं हूं Dipak Kumbhar, आपके साथ बने रहिए वीडियो के एंड तक। गाइज अगर आप वीडियो पे नए हो तो चैनल को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकॉन को प्रेस करना ना भूलिए। गाइज Vacuum क्या होता है? Vacuum is a negative pressure और एब्सेंस ऑफ एयर स्पेस। किसी यूनिट एरिया में से अगर एयर को रिमूव कर लिया जाए तो उसमें जो बचा है उसको बोलेंगे Vacuum. इंडस्ट्री में जो Vacuum यूज किया जाता है वो कई प्रकार के पंप से जनरेट किया जाता है। मार्केट में आज की तारीख में बहुत सारे अलग-अलग Vacuum के लिए पंप अवेलेबल है और steam ejector, water ejector, jet ejector, watering vacuum, ऐसे कई तरह से पंप और सिस्टम अवेलेबल है। आज के वीडियो में हम जानने वाले हैं कि Water Ejector कैसे वर्क करता है। गाइज एक Water Ejector Vacuum को समझने से पहले हमें यह समझना होगा कि Vacuum आखिरकार जनरेट कैसे होता है, कौन से प्रिंसिपल पे, कौन से थ्योरम पे उसका वर्किंग होता है, उसको जानना बहुत ही आवश्यक है। जब तक उसका बेस आप समझोगे नहीं तब तक Vacuum क्या है ये बात आपको प्रॉपर समझ में आएगी नहीं। सिर्फ उसका Definition जानने से Vacuum क्या है ये प्रॉपर समझ में नहीं आता है। तो सबसे पहले जान लेते हैं कि Vacuum कौन से बेस पे और कौन से थ्योरम पे काम करता है। गाइज आपको बता दूं कि Vacuum ये Burnoulli's Theorm, इसके प्रिंसिपल पे और इसके थ्योरम पे काम करता है। तो क्या है Burnoulli's Equation और क्या है Burnoulli's Theorm, आइए जान लेते हैं। Bernoulli's theorem is equal to energy per unit volume before is equal to energy per unit volume after. इसको समझने के लिए Burnoulli's Equation देखते हैं, वो इक्वेशन देखने के बाद आपको ये समझ में आ जाएगा। Bernoulli's theorem is equal to P one plus one half rho V one square plus rho G H one is equal to constant. ये इक्वेशन समझने में अटपटा जरूर लग रहा होगा, लेकिन ये इक्वेशन को समझाने के लिए मैं एक आगे एग्जांपल बताने वाला हूं जो ऑलरेडी मैंने लिख के रखा है। वो समझने के बाद आपको प्रॉपरली अंडरस्टैंड हो जाएगा। इसका मतलब यही होता है कि pressure is directly proportional to velocity. इसको समझने के लिए एक एग्जाम्पल बता रहा हूँ, वो प्रॉपर देख लीजिए कि मान लो कि किसी हॉरिजॉन्टल पाइप है, उसका इनिशियल डाया है ए वन और आउटर डाया है ए टू, यानी कि उसका जो इनिशियल डाया है वो ए वन है और आउटर जो डाया है वो ए टू है। स्टार्टिंग का एरिया थोड़ा बड़ा है और डिस्चार्ज का एरिया थोड़ा कम है। मान लेते हैं कि यहाँ पर P1 pressure और V1 velocity के हिसाब से कोई मोटिव फ्लूइड पास हो रहा है। मोटिव फ्लूइड मतलब फ्लूइड बोले तो कोई लिक्विड और गैस। यहाँ पर हम Water Ejector देखने वाले हैं तो यहाँ पर फ्लूइड हो गया पानी, और मान लेते हैं कि अगर Steam Ejector हो तो वहाँ पर मोटिव फ्लूइड होगा स्टीम। मोटिव फ्लूइड बोले तो लिक्विड और एयर, लिक्विड और गैस।
तो यहाँ पर एक बात समझने वाली होगी कि मान लेते हैं कि किसी हाई प्रेशर पे P1 और लो वेलोसिटी V1 और A1 area में अगर पाइप से पानी पास करें तो जब ये मोटिव फ्लूइड पाइप के स्टार्ट से एंड में जब पास हो जाएगा तब वहाँ पर एरिया A2 है और जो पानी वहाँ से जब और जो फ्लूइड वहाँ से ट्रांसफर हो रहा है तब वहाँ पे प्रेशर P2 और वेलोसिटी V2 है और इज इक्वल टू कांस्टेंट है। इसका मतलब यही है कि ए एरिया में अगर हमने 10 केएल पर हवर्स के हिसाब से पानी पास किया तो आउट में भी 10 केएल पर हवर्स के हिसाब से ही पानी डिस्चार्ज होगा। बात अगर समझ में आ रही तो समझो, भले ही स्टार्टिंग का जो एरिया था डाया था वो बड़ा था और आउटर का जो एरिया और डाया था वो भले ही छोटा था, लेकिन एक घंटे में 10 केएल पानी अगर यहाँ से पास कर रहे हैं तो एंड में भले उसका एरिया कम हो, एक घंटे में 10 केएल पानी वहां से डिस्चार्ज हो ही जाएगा। बात समझ में आ गई? ओके। लेकिन यहाँ पर एक बात छुपी हुई है और वही बर्नौली थ्योरम कहना चाहता है। क्या कहना चाहता है? जब तुम्हारा पाइप का एरिया A1 और पाइप का डिस्चार्ज एरिया 2 था, यानी कि स्टार्टिंग एरिया ज़्यादा है और डिस्चार्ज एरिया अगर कम है, तो वहाँ पर जब तुम्हारा P1 pressure पे और V1 velocity पे कोई फ्लूइड फ्लो हो रहा है तो वहाँ पर प्रेशर हाई होगा लेकिन वेलोसिटी लो होगी। बात थोड़ी समझने लायक है, थोड़ा ध्यान दीजिए, थोड़ा सीरियस टॉपिक है। जब तुम्हारा डाया अगर ज़्यादा है तो वहाँ पर प्रेशर हाई होगा लेकिन वेलोसिटी कम होगी, लेकिन जैसे ही डाया कम हो जाएगा, एरिया कम हो जाएगा, जब वो डिस्चार्ज होगा तब वहाँ पर प्रेशर लो हो जाएगा लेकिन वेलोसिटी इंक्रीज हो जाएगी। जब तुम्हारा डिस्चार्ज होगा छोटे एरिया में से मोटिव फ्लूइड, तब वहां पर प्रेशर लो हो जाएगा लेकिन वेलोसिटी इंक्रीज हो जाएगी, फिर भी वो कांस्टेंट है। मतलब यहाँ से 10 केएल पर हवर्स के हिसाब से पानी इन कर रहे हैं तो एक घंटे में 10 केएल जितना ही पानी आउट होगा। क्या चेंज हो रहा है? यहाँ पर प्रेशर हाई था, वेलोसिटी लो थी, जब वो पास हो गया तो वहां पर प्रेशर लो हो गया बट वेलोसिटी इंक्रीज हो गई। और बर्नौली थ्योरम यही बात समझाना चाहता है कि जब किसी पर यूनिट एरिया में से पर यूनिट वॉल्यूम पानी अगर पास करेंगे तो वही पानी पर यूनिट एरिया में से पर यूनिट वॉल्यूम पानी पास कर देगा, लेकिन वहां पर क्या होगा, इनिशियल जो वेलोसिटी है वो कम रहेगी और डिस्चार्ज वेलोसिटी इंक्रीज हो जाएगी। इसको समझाने के लिए मैं आपको डेली लाइफ का एग्जांपल देता हूँ। आपने अगर कहीं गार्डनिंग में पानी किया होगा या आपने आपके घर पे बाइक धोई होगी पाइप से, तो वहां पर आपने एक नोटिस जरूर किया होगा, जब आपने पाइप का जो डिस्चार्ज एंड है उसको थोड़ा दबाया होगा तो पानी का फ्लो है वो इंक्रीज हो गया। यहाँ पर क्या हुआ, जब पानी का पाइप का जो एरिया है उसको आपने कम किया तो वहां पर वहां पर प्रेशर कम हुआ, बट क्या हुआ, वेलोसिटी इंक्रीज हो गई। बस यही बर्नौली थ्योरम कहना चाहता है। अब यहाँ पर देखिए, P one plus one half rho V one square plus rho G H one is equal to constant. ये इक्वेशन था स्टार्ट में, यानी कि पाइप में से जो फ्लूइड ट्रांसफर हुआ उससे पहले ये इक्वेशन था, और जब ये पाइप में से मोटिव फ्लूइड पास हो गया तब इसका इक्वेशन क्या हुआ, P two plus one half rho V two square plus rho G H two is equal to constant. यही Burnoulli Equation है, यही Burnoulli Theorm है और इसी के प्रिंसिपल के बेस पर हमारा Vacuum सिस्टम काम करता है। अगर ये Burnoulli Theorm आपके ध्यान में आ गया होगा तो हम स्टार्ट करते हैं कि एक Vacuum कैसे जनरेट होता है। इसी के प्रिंसिपल के ऊपर एक मैकेनिकली कैसे हम Vacuum जनरेट करते हैं वो बात को समझेंगे। गाइस, आपने Ventury का नाम जरूर सुना होगा, जहाँ पर Steam Ejector और Water Ejector होता है वहां पर Ventury जरूर लगा होता है। Ventury में Vacuum कैसे क्रिएट होता है ये Burnoulli's Equation का इस्तेमाल करके मैकेनिकली कैसे उसको जनरेट किया जाता है, आइए देख लेते हैं। एक Ventury का डायग्राम है, इससे Vacuum कैसे जनरेट होता है वो समझ लेते हैं। यहाँ पर कोई मोटी फ्लूइड को इन करने के लिए इनलेट पॉइंट होता है, वही पॉइंट आगे जाके सिकुड़ता हुआ थोड़ा उसका एरिया कम हो जाता है और वो यहाँ पर एंड हो जाता है, उसको नोजल बोलते हैं। उसके बाद में उसी पॉइंट को कनेक्टेड रहता है उसका कन्वर्टिंग इनलेट नोजल, यानी कि वो पॉइंट आगे जाके थोड़ा सिकुड़ता है, यानी कि उसका और एरिया थोड़ा कम करता है और आगे जाके उसका एरिया बढ़ जाता है। जिस पॉइंट तक उसका डाया कम हो रहा है उसको कन्वर्टिंग इनलेट नोजल बोलते हैं, और जिस पॉइंट से उसका डाया इंक्रीज होता है वो उसको बोलते हैं आउटलेट डिफ्यूजर, और जिस पॉइंट पे एरिया सिकुड़ रहता है उसको बोलते हैं डिफ्यूजर थ्रोटल। थ्रोट बोले तो कम किया हुआ, पार्शियली आधा, उसको बोलते हैं थ्रोट। और नोजल के अगल बगल में जो एरिया है उसको बोलते हैं सक्शन चैम्बर। यही सक्शन चैम्बर होता है जहां पर Vacuum क्रिएट होता है। तो आइए Vacuum कैसे जनरेट होते हैं उसको देखते हैं। मान लेते हैं कि किसी पर यूनिट प्रेशर पे और पर यूनिट वेलोसिटी पे किसी मोटी फ्लूइड का यहाँ पर फ्लो होगा तो वो जाके नोजल से बाहर फेंकने लगेगा। तो बाहर जब फेंकेगा तो क्या होगा, वहां पर उसकी वेलोसिटी इंक्रीज होगी और प्रेशर डिक्रीज होगा। वही फ्लूइड इस नोजल से हाई वेलोसिटी और लो प्रेशर से जब ट्रांसफर करेगा, पास करेगा, वही फ्लूइड कन्वर्टिंग इनलेट नोजल से होके थ्रोटल पॉइंट में जाएगा और थ्रोटल पॉइंट से आउटलेट डिफ्यूजर पॉइंट से होके टैंक में या कूलिंग टावर में ट्रांसफर हो जाएगा। तो यहाँ पर Vacuum कैसे क्रिएट हो रहा है आइए देख लेते हैं। जब मोटिव फ्लूइड इस नोजल से हाई वेलोसिटी पे जब पास हुआ तब क्या हुआ, इस जो चेंबर में है वहां पर एयर का गैप जनरेट हुआ। इस बात को समझने के लिए आपको एग्जांपल देता हूं। अगर आप रेलवे प्लेटफॉर्म पर खड़े हो, वहां से कोई ट्रेन अगर हाई स्पीड से ट्रांसफर होती है, गुजरती है, तो आपको थोड़ा बहुत खींच रही है, उसके पास में आपको खींच रही है। और आपने नोटिस किया होगा कि रेलवे रेलवे जैसे ही गुजरती है अपने आजू बगल के जो कागज के टुकड़े होते हैं वो वहाँ से खींचते हुए अपने साथ ले जाती है। ये क्यों होता है? किसी पर यूनिट एरिया में अगर प्रेशर बढ़ा दिया जाए तो उतने ही पर यूनिट एरिया में प्रेशर लो हो जाता है। और दूसरा एग्जांपल है हेलीकॉप्टर का। जैसे ही हेलीकॉप्टर जब स्टार्ट होता है उसका फैन घूमने लगता है तो डाउन साइड में हाई प्रेशर क्रिएट होता है और अपर साइड में लो प्रेशर क्रिएट होता है। और हेलीकॉप्टर जैसे ही ऊपर लो प्रेशर क्रिएट होता है अपने आप ऊपर के साइड में उड़ने लगता है। तो हेलीकॉप्टर भी Burnoulli's Equation है, Burnoulli's Theorm है, उसके प्रिंसिपल पे काम करता है। तो आशा करता हूँ कि आपको ये लो प्रेशर और हाई प्रेशर का पॉइंट है वो समझ में आ गया होगा। तो सेम थिंग यहाँ पर Venturi में देखने को मिलती है। जैसे ही मोटिव फ्लूइड यहाँ से हाई वेलोसिटी में जब ट्रांसफर होता है तो अपने साथ जो एयर स्पेस है उसको बनाते जाता है और एयर को खींचते हुए आगे निकलते जाता है और कन्वर्टिंग इनलेट नोजल में पास होता है। जैसे ही कन्वर्टिंग नोजल में पास होता है वहाँ पर एरिया और थोड़ा सिकुड़ जाता है ताकि वहाँ पर लो प्रेशर क्रिएट किया जाए और वही फ्लूइड बिना बैक आए हाई स्पीड पे और आगे चले जाए, इसीलिए वहाँ पर पॉइंट है वो थ्रोट किया जाता है और आउटलेट डिफ्यूजर में वो मोटिव फ्लूइड पास होके किसी टैंक में या किसी कूलिंग टावर में ट्रांसफर कर दिया जाता है। बगल में मैं डायग्राम दिखाते जा रहा हूँ, उससे आपको थोड़ा सा पता तो चलता ही होगा कि जैसे ही यहाँ से कोई मोटिव फ्लूइड हाई वेलोसिटी पे जब ट्रांसफर होता है तब यहाँ पर गैसेस को खींचता हुआ वो आगे जाता है। जब ये हाई स्पीड पे जाएगा तब ये गैसेस उसके साथ खींचते हुए जाएगा और जो बनेगा उसको बोलते हैं हम Vacuum. और जब Vacuum क्रिएट हो जाएगा तो उसी को हम डायरेक्ट अटैच कर देंगे कैच पॉट में या Vacuum ट्रैप में। कैच पॉट में और Vacuum ट्रैप में इसीलिए लगाया जाता है ताकि कोई गलती से पावर ट्रिप हो गया या पंप ट्रिप हो गया तो जो फ्लूइड है उसका पानी सीधा कैच पॉट तक जाए, आगे तक वो ट्रांसफर ना हो। लेकिन इसको भी कंट्रोल करने के लिए यहाँ पर एनआरवी लगाया होता है, तो एनआरवी लगाने के बाद यहाँ से जो पानी है वो बैक आएगा ही नहीं और कोई रिएक्शन को कोई प्रॉब्लम करेगा ही नहीं। यहाँ पर मैं मान के चलता हूँ कि आपको Bernoulli's theorem, Bernoulli's equation proper understand हो गया और Burnoulli's Equation का और Burnoulli's Theorm का इस्तेमाल करके हमने मैकेनिकली Venturi का इस्तेमाल करके कैसे Vacuum जनरेट किया। अभी जान लेते हैं कि Water Ejector Vacuum कैसे जनरेट करते हैं और कैसे वर्किंग करता है। एक टैंक में पानी है जो एक अच्छे खासे पंप से ट्रांसफर करेंगे Venturi में। जब Venturi में एक एयर गैप क्रिएट होगा तो वहां पर Vacuum जनरेट होगा। वही Vacuum सीधा कैच पॉट को अटैच कर देंगे, यानी कि Vacuum ट्रैप को अटैच कर देंगे और दूसरा एंड जो है प्लांट में जहां पर यूज करना है उसी लाइन को कनेक्ट कर देंगे। टैंक का पानी कंटिन्यूअसली एक पंप से हाई प्रेशर में कंटिन्यूअसली मूव होता रहेगा। What is pump? Pump is a mechanical energy convert kinetic energy into force energy by using electrical energy. इसका मतलब है इलेक्ट्रिकल एनर्जी का इस्तेमाल करके मैकेनिकल एनर्जी जनरेट हुई और मैकेनिकल एनर्जी काइनेटिक एनर्जी को फोर्स एनर्जी में कन्वर्ट कर रहा है, उसी डिवाइस को बोलते हैं पंप।
फिजिक्स के जो स्टूडेंट होंगे उनको ये बात जरूर समझ में आ गई होगी। यहाँ पर एक बात देखनी होगी, जो टैंक में पानी है वो पंप से कंटिन्यू सर्कुलेट हो रहा है, उसके बीच में कंडेंसर लगाया हुआ है। कंडेंसर लगाने की क्या जरूरत पड़ी? यहाँ पर आइडियल गैस इक्वेशन को आपको समझना होगा। आइडियल गैस इक्वेशन क्या है? PV is equal to nRT। मैंने ऑलरेडी लिख के रखा है ताकि कम से कम टाइम में आपको प्रॉपर समझाऊं। PV is equal to nRT, इसका मतलब क्या है? Pressure is directly proportional to temperature. जब किसी फोर्स में, किसी प्रेशर में किसी चीज को अगर कंटिन्यूसली मूव करता रहे तो वहां पर टेम्परेचर बढ़ता है, यानी कि टेम्परेचर जैसे ही बढ़ेगा वहां पर वैसे ही प्रेशर बढ़ेगा। इसका मतलब यही है कि जैसे ही प्रेशर इंक्रीज होगा टेम्परेचर भी इंक्रीज होगा, और जैसे ही टेम्परेचर डाउन होगा तो प्रेशर भी डाउन होगा। तो इसीलिए वहां पर कंडेंसर का इस्तेमाल किया होता है, क्योंकि यहाँ से कंटिन्यू पंप को प्रेशर में कंटिन्यू सर्कुलेट किया जाता है तो वहां पर टेम्परेचर बढ़ने के ज़्यादा चांसेस होते हैं। उसको कंटिन्यू ठंडा करने के लिए कंडेंसर का इस्तेमाल करते हैं। तो कंडेंसर को चिलिंग कूलिंग जिस तरह से जो रिक्वायरमेंट है उस तरह से लगाया जाता है। तो इस प्रकार से Water Ejector में Vacuum जनरेट होता है और प्लांट में इस्तेमाल होता है। गाइज आज हमने जाना कि Burnoulli Equation और Burnoulli's Theorm क्या होता है, उसका इस्तेमाल करके मैकेनिकली कैसे हम Vacuum को जनरेट कर सकते हैं यूजिंग Venturi, और Water Ejector का Venturi में इस्तेमाल कैसे होता है और Water Ejector कैसे वर्किंग करता है और Vacuum कैसे जनरेट होता है। आज के वीडियो में हमने प्रॉपर डिटेल जानकारी ले ली है। आशा करता हूँ कि वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। अच्छा लगा हो तो लाइक कीजिए, चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब कीजिए, अच्छा लगा हो तो आपके दोस्तों के साथ जरूर शेयर कीजिए। कुछ प्रॉब्लम हो तो कमेंट सेक्शन में जरूर बताइए। और मिलते हैं नए वीडियो में। जय हिंद, वंदे मातरम, जय भारत।